हेलो दोस्तों, आप सभी का द रियल Investment में स्वागत है। आज हम एक Pharmaceutical Stock के रिलेटेड एक Case Study देखेंगे। सैटरडे और संडे ये टू डेज होते ही इसलिए कि आप एक स्टॉक के बारे में Case Study करें और पूरी उसके ऊपर की एनालिसिस कर कर आप अपना फ्यूचर डिसाइड कर सकते हैं। तो आज भी हम एक Pharmaceutical Stock की Case Study देखेंगे, उसके टारगेट प्राइजेस क्या है और इसमें आपका फ्यूचर बन सकता है क्या। तो ज़रा भी देर ना करते हुए हम बढ़ते हैं आगे। सबसे पहली बात देखा जाए तो कंपनी विथ लो डेप्ट हमें देखने को मिलती है, जो कि इस स्टॉक में खास बात नजर आती है। नेक्स्ट लेवल पर इसके सेल्स ग्रोथ की बात की जाए क्वार्टरली बेसिस पे तो सितंबर 2020 के मुकाबले दिसंबर 2020 में ग्रोथ 300 करोड़ से भी अप होती हुई देखने को मिल रही है और ये ग्रोथ लगातार क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे बढ़ते हुए देखने को मिल रही है। दिसंबर 2020 में देखा जाए तो सेल्स ग्रोथ हमें 8,836 करोड़ रुपीस की देखने को मिलती है। रिजर्व और सरप्लस की बात की जाए तो यहाँ पर भी सेम सिचुएशन नजर आती है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस यहाँ पर अपवर्ड ट्रेंड देखने को मिल रहा है। मार्च 2020 की बात की जाए तो 45,024 करोड़ रुपीस का रिजर्व और सरप्लस इसमें देखने को मिलता है। डिविडेंड यील्ड की बात की जाए तो इस ग्राफ को देखा जाए तो लगातार इसमें अप ट्रेंड बना हुआ देखने को मिल रहा है। अगस्त ट्वेंटी टू थाउजेंड नाइनटीन से लेकर फेब नाइन टू थाउजेंड ट्वेंटी तक ये अपने हाई तक का अब तक का ग्राफ इसका देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट लेवल पे इसके टोटल रेवेन्यू की बात की जाए तो टोटल रेवेन्यू हमें कहीं ना कहीं टोटल ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस के मुकाबले कमी नज़र आ रही थी, कमतरता नज़र आ रही थी। लेकिन अब इस ग्राफ के चलते दिसंबर 2020 तक टोटल रेवेन्यू ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस के मुकाबले कहीं ज़्यादा ऊपर देखने को मिलता है। इस ग्राफ से आप साफ समझ सकते होंगे। नेक्स्ट लेवल पर इस स्टॉक को, इस कंपनी को जितने अवार्ड्स मिले हैं, इस अवार्ड्स के ज़रिए आपको ये अंदाज़ा लग चुका होगा कि ये स्टॉक के अंदर कितना दमखम है और कितनी काबिलियत है। 2005 से लेकर 2018 तक इस स्टॉक को लगातार बेस्ट अवार्ड्स मिलते आए हैं, जो कि इस स्टॉक को अपवर्ड और नंबर वन बनाते हैं। नेक्स्ट लेवल पर इसके डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग की बात की जाए तो इंस्टीट्यूशनल की बात की जाए तो दिसंबर 2019 से लेकर दिसंबर 2020 तक इसमें इन्होंने अपनी लगातार इसमें होल्डिंग बढ़ाते हुए देखने को मिल रही है और अब ये होल्डिंग पहुंच चुकी है 20.84% तक। कंपनी के स्टैटिस्टिक्स की बात की जाए तो मार्केट कैप वाइज देखा जाए तो ये एक स्टॉक लार्ज कैप स्टॉक देखने को मिलता है one lakh forty seven thousand one hundred thirty nine crore rupees का। इसके पी रेशियो की बात की जाए तो 49.57 का इसका पी रेशियो देखने को मिलता है। प्राइस अर्निंग रेशियो ये जो होता है ये किसी भी स्टॉक के लिए बहुत ही अहम रोल प्ले करता है, तो इसका भी हमें पी रेशियो बहुत अच्छा देखने को मिलता है। नेक्स्ट लेवल पर इसके रिटर्न ऑन इक्विटी की बात की जाए तो 11.66% का इसका आर ओ ए देखने को मिलता है। बुक वैल्यू शेयर की बात की जाए तो रुपीज़ one nought six point one zero का इसका बुक वैल्यू पर शेयर भी देखने को मिलता है। आगे इसके ऊपर आप विकिपीडिया पर भी सर्च करेंगे तो रेवेन्यू हो, ऑपरेटिंग इनकम हो, नेट इनकम हो, टोटल एसेट्स, टोटल इक्विटी, सारे के सारे ग्रीन और अपवर्ड डायरेक्शन में एरो आपको दिखेंगे, इन बिलियन में आपको रुपीस देखते हुए मिलेंगे। नेक्स्ट लेवल पर इसके कॉर्पोरेट एक्शन की बात की जाए, हाँ मैं आपको स्टॉक का भी नाम ज़रूर बता दूंगी कि मैं किसके बारे में बात कर रही हूँ। उससे पहले देख लेते हैं कॉर्पोरेट एक्शन के बारे में। तो ये स्टॉक ऐसा है कि इसमें साल में दो बार हमें डिविडेंड्स भी दिए, फाइनल और इंटेरियम टाइप्स के। और हाल ही में इसमें नाइन्थ फेब 2021 को इंटेरियम डिविडेंड दिया था 550% का। इसके प्रोडक्ट्स के बारे में देखा जाए तो pharmaceuticals, generic drugs, over the counter drugs, vaccine, vaccine में भी इसका काफ़ी तगड़ा पैगाम देखने को मिलता है। डायग्नोस्टिक हो, कॉन्टैक्ट लेंसेज हो या एनिमल हेल्थ के रिलेटेड हो, ये सारे के सारे ये प्रोडक्ट्स बनाते हुए देखने को मिलता है। और इसके कुछ जाने माने प्रोडक्ट्स आप देखेंगे तो आपको भी यकीन हो जाएगा कि हाँ ये स्टॉक में वाकई काबिलियत देखने को मिलती है। वॉलिनी हो गया, रेवेटल हो गया, ये स्टॉक, ये जो प्रोडक्ट्स है आप हम खास टीवी पर भी इसके एड्स देखते होंगे। तो हम बात कर रहे थे सन फार्मा के रिलेटेड। हाल ही में इसकी टू आवर्स पहले की एक रिपोर्ट आई है। As per the latest enforcement report by the US Food and Drug Administration, Sun Pharma is recalling Sucare ophthalmic solution which is used to treat chronic dry eye के लिए इसकी रिकॉलिंग आते हुए हमें देखने को मिल रही है, जो कि US market, the world's largest market for pharmaceutical product for various reasons के लिए उनकी रिकॉलिंग होते हुए हमें देखने को मिल रही है। जहाँ तक कि इसके लॉन्ग टर्म के चार्ट पैटर्न की बात की जाए मैक्सिमम लेवल पे, तो इसने अपने स्टार्टिंग, इसकी लिस्टिंग हुई थी 1 जनवरी 1999 को और अब तक का स्टॉक ने रिटर्न दिया है 26,873.57% का रिटर्न ये दे चुका है। और जहाँ तक कि इसके पीक वैल्यू की बात की जाए, पीक प्राइस की बात की जाए, तो इसकी पीक प्राइस निकल कर आती है 1037.75 की इसकी प्राइस निकल कर आती है। और आप भी फिलहाल स्टॉक ट्रेड कर रहा है 612.30 था, तो इसके अभी काफ़ी जर्नी बाकी है इस वैल्यू तक पहुंचने की। हालांकि इसमें थोड़ी सी वर्टिलिटी अभी बनी हुई है, लेकिन अभी इसकी पीक पॉइंट तक जाने का इसका अभी जो सफ़र है वो बाकी है, तो इसे आप लॉन्ग टर्म के लिए प्रेफर कर सकते हैं। नेक्स्ट लेवल पर इसके वन ईयर के परफॉर्मेंस की बात की जाए तो सन फार्मा का वन ईयर का परफॉर्मेंस 72.94 का देखने को मिलता है। नेट प्रॉफिट और नेट सेल्स के मुकाबले अदर स्टॉक के देखा जाए तो ये नंबर वन स्टॉक हमें देखने को मिलता है। नेट प्रॉफिट देखा जाए तो 4,186 करोड़, नेट सेल 32,837 करोड़ का हमें देखने को मिलता है। नेट प्रॉफिट और नेट सेल्स इसमें देखने को मिलता है। नेक्स्ट लेवल पर इसके शॉर्ट टर्म के यानी कि सिक्स मंथ के चार्ट पैटर्न की बात की जाए तो इसमें सिक्स मंथ में इसने 116.5 रुपीज़ तक का इसमें रिटर्न देखने को मिलता है, लगभग 23% का रिटर्न सिक्स मंथ में देखने को मिलता है। सन फार्मा इस स्टॉक को देखा जाए तो इंडियाज मोस्ट रेप्यूटेड ब्रांड में सेकंड नंबर पे ये स्टॉक हमें देखने को मिलता है। I hope ये सारे इन्फॉर्मेशन से आप सभी क्लियर हो चुके होंगे कि ये स्टॉक में कितना दमखम है और आपका इसमें फ्यूचर बन सकता है या नहीं। सो, वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना और मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। So thank you so much.